2024 Ford endeavour exterior नई पीढ़ी की Ford endeavour Everest पूरी तरह से नई तकनीक और गिज्मोस के साथ पुराने एनडी वाइब्स को पेश करती है। सामने आपको क्रोम या ओनेल ब्लैक में कवर किए गए बड़े फ्रंट ग्रिल के साथ ओनेल स्ट्रेट बोनट के साथ समान सीधा लुक मिलता है। आपके द्वारा चुना गया वेरिएंट फ्रंट हेडलाइट्स में दिन के समय चलने वाले एलईडी डीआरएल के साथ एक रेंज मैट्रिक्स फंक्शन होता है और बम्पर के निचले हिस्सों में एडीएएस सेंसर और एक ग्रे रंग की स्किड प्लेट होती है। दूसरी तरफ नई 2024 ford endeavour 4.91 मीटर लंबाई के साथ पहले से बड़ी और शक्तिशाली है, जो फॉर्च्यूनर की 4.79 मीटर से काफी लंबी है और लगभग लैंड क्रूजर प्राडो की 4.92 मीटर के बराबर है। नई endeavour को एक संपूर्ण एसयूवी लुक मिलता है, जिसमें बड़े व्हील आर्च, सीधी विंडो लाइनें और बड़े रूफ बार के साथ एक बिल्कुल सीधी छत है और कई अन्य अमेरिकी एसयूवी की तरह नई endeavour को प्रेमी भाग पर वेरिएंट बैजिंग मिलती है। सामने का दरवाजा कम से कम फोर्ड बेस ट्रिम में 17 इंच 5 स्पोक मिश्र धातु प्रदान करता है, लेकिन हमें भारत के लिए नियत टाइटेनियम ट्रिम में 20 इंच और यहां तक कि top of the line platinum trim में 21 इंच मिलते हैं। पिछला हिस्सा वह जगह है जहां सबसे अधिक प्रगति की गई है। अब आपको बीच में एवरेस्ट लिखा हुआ एक कनेक्टेड लाइट ट्रीटमेंट मिलता है। लाइट्स में 3D प्रभाव होता है और रियर ग्लास पिछली पीढ़ी की तरह थोड़ा झुका हुआ होता है। रियर बम्पर को स्किड प्लेटों के साथ अधिक मजबूत अनुभव मिलता है, जिसे वाइल्ड ट्रैक ट्रिम खरीद कर और भी अधिक बढ़ाया जा सकता है। 2024 Ford endeavour इंजन अंतर्राष्ट्रीय बाजार में नई 2024 Ford endeavour को दो डीजल इकाइयों का विकल्प मिलता है, एक 2.0 लीटर द्विटर्बो इनलाइन फोर इंजन जो 200 एचपी और 500 एनएम का टॉर्क पैदा करता है, या एक 3.0 LV6 diesel power house जो 243 एचपी और 600 एनएम का टॉर्क पैदा करता है। दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं। एक 10 स्पीड ट्रांसमिशन V6 अधिक वांछनीय है, लेकिन लगभग आर एस छह लाख की कीमत के अंतर के कारण संभवतः Ford 2.0 L by turbo को भारतीय तटों पर लाएगी। मैं इस अंतर का भुगतान करके खुश हूं। 2024 Ford endeavour interior असली अपग्रेड नई Ford endeavour के अंदर हुआ है, जहां आपको बड़ी स्क्रीन, सॉफ्ट टच सामग्री और आरामदायक सीटों का शानदार संयोजन मिलता है। डैशबोर्ड में एक बड़ी 10 इंच या 12 इंच वर्टिकल स्क्रीन होती है जो डैशबोर्ड की लगभग पूरी ऊंचाई को नियंत्रित करती है और लगभग 90% सभी नियंत्रणों को नियंत्रित करती है। स्टीयरिंग एक तीन स्पोक वाला है जिसमें वाहन के एडीएस सिस्टम या 10 इंच के पूरी तरह से डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को नियंत्रित करने के लिए 30 से अधिक बटन हैं, जिसमें नेविगेशन, स्टीरियो आदि जैसे सभी कार्य शामिल हैं। सेंटर कंसोल में मोटा और चौड़ा गियर चयनकर्ता, उसने यही कहा, और चार पहिया उच्च या निम्न विकल्पों के बीच चयन करने के लिए एक मोड़ चयनकर्ता शामिल है। सीटों में गर्म और हवादार फंक्शन के साथ अच्छी कुशनिंग होती है। छत में एक बड़ा पैनोरामिक सनरूफ होता है और अगर प्लैटिनम ट्रिम चुना जाता है तो तीसरी पंक्ति की सीटें विद्युत रूप से मोड़ने योग्य होती हैं। 2024 Ford endeavour की ऑन रोड कीमत भारतीय बाजार में फोर्ड द्वारा केवल टाइटेनियम और प्लैटिनम वेरिएंट लॉन्च करने की उम्मीद है, क्योंकि वे ऑफर पर सभी तकनीक और उपकरण पेश करते हैं और ये वे वेरिएंट भी हैं जहां फोर्ड अधिकतम मुनाफा कमाता है। बाई टर्बो डीजल के साथ टाइटेनियम संस्करण की भारत में ऑन रोड कीमत लगभग आर एस थर्टी फाइव लाख होने की उम्मीद है। प्लैटिनम वेरिएंट की भारत में ऑन रोड कीमत 40 लाख रुपये तक जा सकती है। तो आपको Ford endeavour कैसी लगी? कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।